जिस जंगल राज के लिए 2005 में बिहार की जंता ने नितिश कुमार जी को बिठाया फिर नितिश कुमार जी ने उनी का दामत हम और देख लीजे बेतु का सचवाल जे रहे हैं विधान सभा में थोड़े दिन पहले नितिश कुमार जी नो जो बयान दिया था उसके बाद तो संसत्भवन की भी एक मर्यादा होती है न भई हमारे ब्लॉक की भी एक मर्यादा है सवाल कर दिया कौन सा मर्यादा को लंगहन कर दिया सवाल करने का तरीका होता है मलिका अर्जुन खडगड़े होंगे की नहीं होंगे विपक्ष के नेता ये कॉंग्रेस बताएगे ममता ब प्रोर्ण आपके सरकार सेक्स का एजूकेशन देना है जो संजाद इए तो फिर मर्यादा क्या है लोग इसको मानते है और लोग मानते ही नहीं है लोग उसके हिसाब से वोटिंग भी करते हैं में लोग सभा के चुनाओं को देखते हुए तमाम संगठनों ने अपनी अपनी तयारिया शुरू कर दी है एक तरफ भाजपा भाजपा जो अभी देश की सता पर का विजाज भाजपा की सरकार नौ साल बेमिसाल मना रही है तो दूसरी तरफ जो विपक्षी दले हो रहे हु महिला मोर्चा भाजपा की परदेश प्रवक्ता है सुष्ण मता कुष्वाहाज जी स्वागत है मैडम आपका सबसे परकार से मैडम आप तयारी तो आपने बीते दिनों देखी लिया तीन बड़े राजियों में बहुत ही अच्छी जीत भाजपा ने हासिल की और मैंने तो ट्रिम में क्या स्थिति हुई उन लोगों की तो बीजैपी आ रही है और बहुत बड़े बहुमत के साथ आरे बिल्कूल निशित रुप से बीजैपी आ रही है ए और पचीस में बिहार में भी बीजैपी आरे बीपक्षी पाटियों कहाना है उखाड फेकेंगे मोदीजी क तो कहां से उखाड फेकेंगे, आप 28 पाटीओं के साथ में आप इंडिया गडबंधन आपने बनाया है और आप काम कर रहे हैं, लेकिन आपकी सहमती कहां बन पा रही है, मीटिंग में भी आपकी सहमती नहीं बन पा रही है, आप लोग पुरी तरह की से एक साथ बैठ नहीं तो इस चीज को इस तरी के से नहीं बोलें कि आदे लोग कुर्सी से उठके चले जाएं नितिश कुमार जी उस दिन कुर्सी से उठके चले गाए आज वो कुछ भी एक्स्प्लेनेशन दे अभी उनके राश्री अध्यक्ष की बात आ रही है कि उनके राश्री अध्यक्ष ने स्थिफा दे दिया कुछ दिन पहले ये बात आ रही थी कि राश्री अध्यक्ष को वो पद से हटा रहे है बहुत सारी ऐसी चर्चाएं आ रही है बीजेपी की जो स्थिती है आज की डेट में जनता चाहती है कि बदलावा है बहुत दिन हम लोगों ने देखा बहुत सारे चीज़ों को कॉंग्रेस का भी राजपाट देखा न भई और पिछले दो टेनियोर को तो हम लोगों ने देखा न प्रधान मंतरी जी के निशित रूप से हम लोगों ने अभी थोड़े दिन पहले आप G20 की ही बात करें पूरे विश्व में एक बहुत बड़ी अर्थविवस्था के रूप में भारत आया और जो G20 की जो बात हो रही थी इतनी खुबसूरती से इतनी बखुबी G20 का कारिक्रम और्गनाइज किया गया दिल्ली में तो जनता क्या चाहती है विश्व में अपना लोहा मनवाया हम लोगों ने इससे बड़ी उपलवदी तो कोई नहीं हो सकती है विपक्षी पार्टियों कारप है महंगाई से जनता तरस्त है विरजगारी है मोदी जी ने वादा किया था 15-15 लाख काउंट में आएंगे दो-दो कडोर हरसल रोजगार देंगे द्स लाख तो तेजस्वी जी ने भी कहा था वी में कितने भी पिएथ के लड़कों की बाहली हुई कितने की हुई कि ऋपति के लोग आगे यहां पे भर गए आपने बिहार के अपने फ़ाला और आज आपको यादाया केके पाठक कहां के हैं केके पाठक के यूपी के हैं आपके जो सची हूँ है वो कहां के हैं वो यूपी के अदेट के हैं तो आपने उते सारी चीज़े खोली वहीं के लिए गिरी राज को ज़्यादा तरजी दिया कहा है बिहार के लोग कहा है हमको बताइए ना और बाकी जो लोग हैं वो वही लोग हैं जो अल्रेडी पहले से सिख्षक थे जिन्हों ने बीपीएसी के लिए क्वालिफाई किया आधे से जाधा तो वही लोग है बिल्कुल देखिए उ तो डाटा निकाल के देखने वाली चीज है शरकार का दवा है कि हम लोग ने इतना नौकरिया दे तो थोड़ी है आप मीडिया में आप हमसे जादा बहतर तरीके से जान रहे होंगे क्राइम का जो रेशु किसी साब से बढ़ा है और आप कह रहे हैं कि हमने बहुत सारी वेवस्थाएं की बहुत सारी चीजे की तो हम सारी चीजे तो अभी हम लोग घूम रहे हैं संकल पियात लोग यहां से आपके उम्र के लोग यहां से बाहर निकल के जा रहे हैं 17,000 के नोकरी करने के लिए कर रहे हैं हमला कर रहे हैं किसी को बोलने की अजादी होती होती है स्कूल की जो गंटी होती हो 30 मिनट की होती है आप 30 से 35 मिनट आप पढ़ा नहीं सकते हैं रही बाहर निकालने की सांसदों की बात तो हर चीज का एक प्रोटोकॉल होता है प्रोटोकॉल से आप विरूद में रहेंगे तो वो पक्ष में हो या विपक्ष में है उनको उसका खामियाजा भुगत नहीं पड़ेगा तो आप हमको एक बात बताईए ना आप वहां के दो बात कर दियो और यहां पे जो थोड़े दिन पहले आपके आंगनवाडी के लोगों की हर्ताल थी एनेम की हर्थाल थी, सिक्षकों की हर्थाल थी, छात्रों की हर्थाल थी, उसके बाद आपकी आम लोगों की हर्थाल थी, जीविका दीदी की हर्थाल थी, तो सभी लोग आपसे असंतुष्ट हैं, वोई भी तो एक हमको तबका बताई हैं, और उसमें जिस हिसाब से हुई, आंगनवाडी के साथ में जो सिती हुई, आंगनवाडी के बहुत सारी ऐसी महिलाये हैं जिन पर आपने लोग ने लाटी डंटा करवाया, आभी देख लीजे, परसो वीर कुण सिंग का जो हुआ, सिनेट का बैठक हुआ, उस सिनेट के बैठक में जो मार पीट हुई, लड़ साथिक, आप सही मांति है, सस्यव आप, संसत भवन की एक मर्यादा होती है, भfamily, हमारे ब्लोग की एक मर्यादा है, सवाल कर दिया तो कौन lozept, समझ लीजे, सभापती के निर्देश में है, हम लोग प्रिंसिपल के निर्देश में है, हम लोग भी यहां पर बैठते हैं, अगर समीती के बैठक में बैठते हैं तो यहां पर प्रमुख सर्वे सर्वा हैं प्रमुख अगर कह दिये तो सुनना है अगर हम उसका विरोध कर रहे हैं तो आप उसके लिए काम करते हैं इसी तरीके समया पर हम अगर हैं किसी भी चीज के एक मरियादा होती है और लोकतंत्र तो जितने भी उनके सरकारी तंत्र है सभी गलत काम कर रहे हैं तो बिल्कुल निशी तरुप से तो तरीका नहोता है उसका कि बिना तरीके के कुछ भी पूछ लिजेगा इसले हम लोग बीजेपी का थोड़े दिन पहले हम लोगों ने लगा था आप विधान सभा का जो घिरा लें लोग बीजेपी कितने सारे लोगों के साथ आप लोगों ने लाठी डंटा आपने चलाया बहुत सारे लोगों के यहीं हमारी उपाध्यक्ष है महिला मोर्चा की उनका हाथ तूड़ गया था सिग्रिवाल जी का मता फुड़ यह तो हमने सामने देखा था तो वह था आप जब उस चीज को बाहर रोड पे जबकि आपके प्रमिशन लिया हुआ था उस चीज की एक बड़ और आपने चिटी दी थी कि हम एक शांती पूर्वग विधान सभा का गिराव करना चाते हैं आपकी तरफ से कोई भी बाहर आके बोल सकता था देखिए जनता को हम संद जनता ने विधान सभा में थोड़े दिन पहले निदीश कुमार जी नो जो बयान दिया था उसके बाद तो एक भी वारत उनको वोट नहीं करना चाहिए, करना चाहिए वोट है, आप सब कुछ, सेक्स का एजुकेशन देना है, सेक्स एजुकेशन देखने के लिए बिदाने सबा था है, और तरीका में समझा दिये थे तो फिर मर्यादा क्या है, ठेट वासा में समझा सरकार न को लायसेंस के लिए, सरकार न दीया ऑपने सुरक्छा के लिए, फोड़ी थोड़ी के लिए. एक औरत के लिए आपके विधान सभा में जितनी महिलाएं बैठी हुए थी उनमें से किसी ने सिर नहीं उठाया आप कुछ भी बोल दीजिए अंतीम सवाल आप से रहेगा कांग्रेस जहां अरक्षन की बात करती हम आरक्षन के पक्षेदर कांग्रेस एक बड़े नेता अचा करना चाहिए था इतने दिन से तो थी कॉंग्रेस की सरकार दूसरे की सरकार में यही बात याद आया आपको सतर सालों से तो आप ही की सरकार थी तो क्यों नहीं आपने आर्थिक आरक्षन किया उस वक्त आपको जाती का पिटोराड होने का मन कर रहा था हम जाती पर खेल खे और छोड़िये ना दूसरे केंद्र की बात हटा जीजिए नितिस कुमार ने किया ना अपने यहां जातिकत आरक्षण जातिकर उन्होंने जंगन्ना करवाया ना तो आपके यहां कॉंग्रेस की जिस राजे में शरकार है वहीं पर फैसला लेके देखे न हम देखना चाहते है आप लोग भाजपा भी तो बोल रही थी कि जातिकत आरक्षण के हम लोग समर्थन करते हैं तो चाहिए थी जातिकत आरक्षण की कहीं बाते नहीं हुई थी अज नहीं से आ रहे थी किया किस ने किया ना तो घीक है हैं तो ठीक हैमने समर्ठन की या तो आने वाले समय में वह भी देखने आपको मिलेगा महिला आरक्षन पर भी हला मचा उगा था कि आप लोग जो पिछड़ा समाज की महिला उनलोग अलग से आरक्षन नहीं देना दी गई यह इसमें पहले महिलाओं को खुद का तो आरक्षन मिल जाए पिछड़ा समाज का तो बात छोड़ दीजिये ना पहले तो ठीक है पहले हमको खुद का आरक्षन तो मिल जाए आरक्षन मिलेगा तम ना उसके बाद में आगे आगे के बार में हम सोचेंगे अभी तो हमको जिसने दिया उसी के बार में ना हम सोचेंगे उसके बाद अब जातिगत आरक्षन की बात होगी अभी तो महिलाओं को ही नहीं आरक्षन मिला था जातिगण अरक्षन जातिगण गर्णा अगर सरकार को लगता है कि सही है लेकिन हमारे हिसाब से अभी हमारे देश में उस तरीके की क्रिटीरिया नहीं है हम लोग इतना बड़ा लोकतंत्र में हैं और धर्म निर्पेक्ष तरीके का हम लोग करते हैं हमको एक बात बता दीजे कोई भी forward backward की राजनीती अभी भी हमारे यहां होती है और लोग इसको मानते हैं और लोग मानते ही नहीं है लोग उसके हिसाब से voting भी करते हैं होने वाले हैं लगवाल लगवाल तैय है तो दलित चेहरे की बात नहीं है राजनीती हो या कुछ भी हो ठीक है आप जहां पे स्टैंड करते हैं वहां पे आपको सभी लोगों को सामन जस्थे से काम करना पड़ता है मलिका अर्जुन खडगड़े होंगे की नहीं होंगे विपक्ष के नेता यह कॉंग्रेस बताइगे ममता बेनर जी नहीं बताइगे और आप जो कह रहे हैं कि तैय है कुछ तैय नहीं है गड़बंदन की पाटिया कैसे तैय करेंगी क्योंग्रेस की तरफ से तो कोई बेयान बाजी नहीं यह उन्हों नहीं आपनी बात कहा है खड़गे जी का यह बयान है कि उन्होंने का कि मैं नहीं इस बात को किस ने कहा ममताब एनर जी ने कहा और केश जी वाल ने समर्थन किया तो बाकी कि जो 26 पाटियां थी उन्होंने क्यों निकल कर आ गए लालू प्रशाद ने क्यों नहीं बोला पिंदर कुस्वाहा की अठकले तेज हो रही है कि जदिव में सामिल होने वाले है उन्हों जाएंगे कि आएंगे वो हम नहीं बता सकते हैं जो भी उनकी अपनी इक्षा है उन्होंने खुद छोड़ा था जदिव उसके बाद उन्होंने अपनी पाटी बनाई फिर वो दुब कले तो बहुत सारी चीजों की लग रही है उपेंदर कुस्वाहा अगर दुबारा जदियू में जाएंगे तो पूरा आप हम से भेट करीगा तब हम बताएंगे कि क्या है 24 में 24 में 24 में बिहार में बीजेपी 40 में 40 40 में 40 चलिए बातचीत हो रही थी महिला मुर्चा की पर प्रतिक्रिया रहेगे प्रतिक्रिया कोमेंट बॉक्स में लिख दीजेगा आप देख रहे हैं जनता हल और पर्शमीट लाइव नीज मेरा नाम हुआने तीस धन्यवाद